हेलो दोस्तों, welcome to our channel WheelsTuber. India में जॉइंट फैमिली और बिग फैमिलीज बहुत कॉमन है और इसीलिए अगर इंडिया में कार के मार्केट को हम लोग एनालाइज करेंगे तो हम लोग देखेंगे SUVs और MUVs दोनों टाइप के व्हीकल्स के बहुत ज़्यादा डिमांड है। हम लोग जब नए गाड़ी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एक मिडिल क्लास फैमिली की एक बहुत बड़ी अमाउंट होती है और इसीलिए हम लोगों को सोच समझ के अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से गाड़ी खरीदना चाहिए। Most of the big families के लिए एक क्वेश्चन रहता है जो है बहुत कॉमन, वो है SUV लेना है या MUV लेना है। अगर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को ईजी बनाना है तो ये वीडियो ज़रूर देखिए। इसमें हम लोग बात करेंगे एक एक करके SUV और MUV दोनों के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में। यहाँ पे मैं जितने सारे पॉइंट्स के बारे में बात करूँगा वो हम लोग डायरेक्टली SUV और MUV को कंपेयर कर रहे हैं। अगर हम लोग SUV यानी कि स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल के एडवांटेजेस के बारे में बात करेंगे, उसका जो मेन एडवांटेज है उसका है हायर ग्राउंड क्लियरेंस, जो डिज़ाइन किया जाता है ऑफ रोडिंग के लिए। आप कोई भी ख़राब रास्ता में ड्राइव कीजिए, जहाँ पे ऑलमोस्ट रास्ते है भी नहीं, वहाँ पे भी आप इस व्हीकल को आराम से ड्राइव कर सकते हैं। व्हीकल स्पेसिफिकली डिज़ाइन ही होती है ऑफ रोडिंग के लिए। इसके साथ आपको मिल जाता है बहुत अच्छा इंटीरियर स्पेस, गाड़ी का जो लुक होता है बहुत अच्छा होता है। ऑन टॉप ऑफ that जो SUV का सबसे बड़ा एडवांटेज है, SUV में ऑप्शंस बहुत सारे अवेलेबल होता है। Four wheel drive, two wheel drive, front wheel drive, rear wheel drive, plus five seater options, seven seater options. जो आपको जो रेंज मिलता है ऑप्शंस के वो बहुत ज़्यादा है। आप कोई भी व्हीकल आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से बहुत आसानी से चूज़ कर सकते हैं, वो भी SUV में। अगर हम लोग SUV के डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करेंगे, वो है परचेसिंग कॉस्ट, यानी कि जो प्राइस है थोड़ा हायर साइड में रहता है, माइलेज थोड़ा कम रहता है, व्हीकल के साइज़ बहुत बड़ा होता है, तो आपको पार्किंग स्लॉट के बारे में स्पेशली जहाँ पे बहुत ही कंजेस्टेड एरिया है आपको सोचना पड़ेगा। तो अभी हम लोग बात करते हैं MUV यानी कि मल्टी यूटिलिटी व्हीकल्स के बारे में।
मोस्टली MUV को MPV भी बोला जाता है, जिसको मल्टीपर्पज़ व्हीकल्स बोलते हैं। थोड़ा बहुत माइनर डिफरेंस है, but at least in Indian market it's same.
MUV को डिज़ाइन किया जाता है ज़्यादातर लोगों को एक जगह से और एक जगह में लेके जाने के लिए, यानी कि जो नंबर ऑफ पैसेंजर्स है वो ज़्यादा होंगे, तो उसके लिए ग्राउंड क्लियरेंस में ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है, वो ऑफ रोडिंग के लिए डिज़ाइन किया नहीं जाता है। उसका मेन जो मोटो है वो है ज़्यादा लोगों को एक साथ गाड़ी में बैठ के इधर से उधर जाना। अगर आप ड्राइविंग कंफर्ट की बात करेंगे वो आपको ज़्यादा मिलेगा नहीं। अगर आप फीचर्स की बात करेंगे कंपेयर टू SUVs वो भी आपको कम मिलेंगे। क्या एक्सटीरियर लुक जो होता है यानी कि जो स्टाइल है गाड़ी का वो भी SUV जैसा दिखने में इतना अच्छा नहीं होता है। रोड प्रेजेंस SUV से बहुत कम होता है। जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो है अगर आप SUV के साथ कंपेयर करेंगे माइलेज आपको अच्छा मिलेगा, स्पेस ज़्यादा मिलेगा। आप अगर कोई पे लंबी ड्राइव में जा रहे हैं फैमिली को लेके, आपको लगेज के लिए भी स्पेस ज़्यादा मिलेगा। तो अगर हम लोग समराइज़ करते हैं तो SUV और MUV का जो मेन डिफरेंस है वो आता है उसके साइज़ में, डिज़ाइन यानी कि जो लुक होता है, रोड प्रेजेंस में, माइलेज में और ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज़ में। SUV बाय डिज़ाइन बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है और उसका जो लुक और फीचर्स दोनों ही बहुत अच्छा होता है। अभी लोगों के दिमाग में और एक चीज़ बहुत ज़्यादा स्ट्राइक करता है, वो है SUV MUV और XUV में क्या डिफरेंस है। तो दोस्तों मैं बता देता हूँ, XUV कोई टाइप ऑफ व्हीकल नहीं है, XUVs are SUVs only. मतलब महिंद्रा के जितने सारे SUVs है वो लोग XUV के नाम पे लॉन्च करते हैं मार्केट में, जैसे कि XUV 300, पहले XUV 500 था, अभी उसको डिसकंटिन्यू करके XUV 700। तो इन्होंने मार्केट को इतने अच्छे से कैप्चर किया, SUV सेगमेंट को इंडियन मार्केट में इतना ज़्यादा पॉपुलर किया, तो लोग सोचते हैं कि ये कोई शायद और एक सेगमेंट की गाड़ी है, लेकिन वो है SUVs ही। तो दोस्तों I hope कि SUV और MUV के बीच जो भी डिफरेंस है आपको क्लियर हो गया, और अगर आपको डिफरेंसेस क्लियर हो गया तो दोस्तों आपके बजट के अकॉर्डिंग जाके आप सारे ऑप्शंस देख सकते हैं और आपके लिए एक बहुत ही परफेक्ट कार खरीद सकते हैं आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। अगर हम लोग इंडियन मार्केट में MUV का बात करते हैं तो बहुत सारे अच्छे अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल है, जैसे मारुति का Ertiga हो गया, XL6 हो गया, इनोवा हो गया, और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस है। अगर SUV का बात करते हैं तो मिनी SUVs है, जैसे कि XUV 300, वेन्यू हो गया। उसके बाद अगर मिड साइज कॉम्पैक्ट SUV का बात करेंगे, क्रेटा हो गया, सेल्टोस हो गया। उसके बाद अगर आप प्रॉपर SUV का बात करेंगे, XUV 500 हो गया, स्कॉर्पियो आ गया, उसके बाद बिग साइज SUVs में फॉर्च्यूनर आ गया। तो ऑप्शंस जो है बहुत सारे हैं। तो अगर आपके रिक्वायरमेंट आपको समझ में आ जाता है, गाड़ी का कैपेबिलिटी क्या है और डिसएडवांटेज क्या है वो आपको समझ में आ जाता है, आप बहुत इजीली आपके बजट के हिसाब से बहुत ही परफेक्ट कार चूज़ कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप परफेक्ट कार चूज़ करेंगे और आपके जो रिक्वायरमेंट है वो कार अगर फुलफिल करता है तभी जाके आपको लॉन्ग टर्म में पीस ऑफ माइंड मिलेगा। तो I hope कि ये वीडियो आपके बहुत सारे डाउट्स को क्लियर किया है और आप आपके लिए एक बहुत ही अच्छा कार चूज़ करेंगे।
अगर आप मेरे पर्सनल प्रेफरेंस जानना चाहते हैं तो मुझे अगर सेवन सीटर कार चाहिए और बजट भी है, मैं डेफिनेटली SUV लूँगा, क्योंकि SUV कोई भी MUV से बहुत अच्छी कार होती है। लेकिन अगर बजट कांस्टेंट है तो डेफिनेटली मैं MUV लूँगा।
वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, उससे हम लोग जितने सारे वीडियो नए नए अपलोड करेंगे आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन जाएगा और आप बहुत आसानी से सारे वीडियोस को देख सकते हैं। Thank you.